स्टार्ट करते हैं डिसोलिशन सम नंबर सेकेंड मतलब गवर्मेंट टेक्षबूका सम नंबर 3 और वीडियो के लिए सम नंबर सेकेंड है अब इस सम के अंदर सबसे पहला जैसे मैंने कल करवाया था स्टेप्स होते हैं स्टेप्स में पहला स्टेप्स है बैलेंशेट खाली करो उसके बाद असेट्स बेजो लाइबरिटीज पे करो और क्लोसिंग करो वराबर उसके अलावा एक डिसोलिशन का खर्चा वाथा जो अ अब आदे तो डिस ओल देर फर्म ऑन 31st मार्ट 2019 बैलेंशेट बना के दिया है और क्लियर्टी पहरे लाइन में बोला है बैलेंशेट के अंदर क्या बोल रहा हो तो बिसनेस डिसोल होने बिसनेस डिसोल होना तो पहला स्टेप क्या आरिए बैलेंशेट खाली करो जितने भी अब आधी अचेट से वहां से खाली करो कि इधर लाके रखो गोलाओं में लाके लखो जितनी भी लाइबरीटी देर निकालो कहां लाके रखो गोलाओं में आगतला मतलब रिए लाइशेट से अचेट में क्या दिख रहा है बिल्डिंग, परणीचर, डेटर, स्टॉप, वेल रिटीवल कैश कैश थाली नहीं होगा क्योंकि कैश के लिए पैशल अकाउंट होता है तो कैश के अंदर टू बालें प्रॉट डाउन छे हजाब लिए उसके अलावा जितने भी असेट से सब खाली करेंगे वहां से निकालेंगे और रियलाजेशन डेविट में पहले से एहाए प्रिक्रहा है तु संडरी असे बोलतो क्या है विल्डी अचे बिल् इंलिर पेलंडेंग आ जिके-जाइट हने खेव से इसमीडर फोहजां टेजरांइब ऑनेधिंग का लिए जालोर कैशों के यांदारेंग होनाँ कि मैनिक्शंट के इक्समाक्रमीक्ष न्याह ज कोई RTD बगेरा नहीं है, टॉटल करने थे हबीग, अटरा और और तो, बीस और वीश चालीस, और टॉटल शिक्स्टी सिक्स्टी सिख साउबंड, सारे असेट्स खाली हो गये, हां से, सारे असेट्स खाली हो गये, बैलेंचर को ध्यान से दिखना, जितने भी असेट्स साब वहां से निकाला, सारे असेट्स खाली हो गया, सिर्फ कैश, कैश में चला है, ठीक है, लाइब लीडीस पे जाएंगे, लाइब लीडीस में है, रिजर्व फंड, कली मैंने आपको बता है, जो भी रिजर्व या जो भी फंड है, किस को मिलेगा, पार्टनर्स को मिलेगा, लाइब लीडीस मतलब क्रेडिट है, साइट पे बाए, रिजर्व फंड, कितना रिजर्व फंड है, सर टोटल दिया है, आठ हजार, आठ हजार को इकोल ही डिस्ट्रिबुट होगा, चार हजार, और चार, नेक्स्ट, उसके बाद क्या दिया है, सर ग्रेडिटर्स, सर ग्र अठ हजार, इसके बाद है, बिल्स पेड़, ये भी इदरी आ जाएगा, बिल्स पेड़, 7200, इसका भी टूटल करने थे, देखते हैं, कितना होगा, 20,000, चार ठीक है, ये बिल्स पेड़ भी होगा, उसके अलावा दिया है, क्यापिटल, अपिटल अकाउंट में चले आप अगर ध्यान से देखोगे, आपने पहला स्टेप कम्प्लीट कर लिया, बैलेंशेट खाली हो गया, जितने भी असेट थे, सब खाली, जितने भी लाइबटी से, सब खाली, पार्टनर का पार्टनर में गया, यहां पे कोई एक्स्ट्रा अकाउंट नहीं बनेगा, जै Step No. 2 क्या है? Step No. 2 है, Assets बेचना है, अब असेट बेचने के लिए कुश्चन में देखना पड़ेगा, Assets Realize as Under, Assets Realize का मतलब Assets बेचा, Stock बेचा, Datas बेचा, Bill Receivable बेचा, तीन चीज़ बेचा, अब तीनो जब आया था, तो Realization में debit है, देखो, Stock आया debit, Datas आया debit, Bill Receivable आया debit, अब बेचा तो क्या हो जाएगा, Credit, आया था debit, बेचा तो, Credit पहले से आपनी लिख के रखा है, Format में, Buy Cash or Bank, क्या क्या जाएगा, Datas, Stock, Bill Receivable, Datas कितने में बेचा, तो Datas बेचा, 16,600 में, Stock, कितने में बेचा, 18,400 में, 1,980, और, Bill Receivable, 1,980, टोटल करते हैं, जीरो, आट, 6,19, एक, 6,17, 15,16, एक, टोटल, 36,980, इधर, Credit, जूसरा effect देने गा, debit, जब आसेट बेचा तो, क्या आएगा, पैसा आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, आएगा, आएग करेको, क्या आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, कितना, 53,980, समझ मे आएगा, बढेंगे, नेक्ष, उसके बाद क्या दिया है, संजीव, एगरी, तो, तक रर्जी शुलाएग, पैल बीडिग ले जा रहा है, है, तिर से, बीडिग आया था, डिविट, अ इधर credit दूसरा effect देने का debit को देने का अकाउंट डेविट तूस रेलाइज़ेशन अकाउंट संजीव में अट्राइज़ सारा उपर बात समझा गया बड़े प्यारेंट उसके बात क्या दिया है आगे दिया है राजीव एगरी टू टेक ओवर फरनीचर फॉर उपीज 5,400 राजीव बुल रहा है फरनीचर ले जाओंगा फरनीचर आया था डेविट अब जा रहा है तो credit तो बाय राजीव capital अंडलाइन करके क्या ले जा रहा है फरनीचर कितने ले जा रहा है पांच हजार चास्तों में इधर credit दूसरा फरनीचर ले जा रहा है तो टू realization account राजीव में 5,400 बात समझ में आया गया बढ़ी आगे उसके बाद क्या दिया है realization expenses amount to 600 600 रुपय का realization खर्चा हुआ खर्चा हुआ तो पैसा आएगा भी जाएगा ज़र पैसा तो जाएगा cash account credit और खर्चा है तो realization account debit पहले से में ले लिखे रखा है to special bank dissolution expenses किसना 600 इधर debit दूसरा effect देने का है credit पैसा जाएगा by realization account 600 रुपय समझ में आये क्या बढ़ेंगे आगे उसके बाद और कुछ है नहीं sir खतम हो गया अब खतम होने से पहले करना क्या है check करना है कि मैंने सारे assets pay दिये क्या सारे liabilities pay कर दिये क्या यह check करने का फिरी closing करना है ठीक है तो आपको कितने assets है building sir चला गया furniture चला गया data's हो गया stock हो गया मतलब सारे assets तो big है क्या मैंने सारी liabilities pay की नई sir liabilities तो दोनों हो और उसके बारे में question में कुछ भी नहीं बुलाए बराबर है जब कुछ नहीं बुला है तो जो भी उसका book value है उतना उनको pay करना है liabilities था credit pay करने करें तो तू क्या चुर्वाइं पहले से लिख कर रखा है इसमें लिखोंगे क्या पे करोगे creditors on business payable को pay करोगे creditors कितना है 12,800 और 7,800 समझ मैं total 23,000 इधर debit दूसरा effect देने का credit pay करेंगे तो पैसा जाएगा by realization account 20,000 अब सारे assets बिखे सारे liabilities pay होगे desolation का खर्चा भी हो गया तो closing कर सकते closing में पहला extra account है ने realization account close होगा तो realization account close करते देखते कौनसे side का total जादा है अब 20,36 और 18 और 60 और 20,80 यह होगा 50,60 मेरे इसाब से यह total जादा है 86,600 86,600 clear है अब इस total में इस total को minus करते देखते किसना रहा है दो जिरो, sorry, एक जिरो, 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 आठ, आठ, आठ में दो add करेंगे तो 10, तो 10 का 0 और एक उपर, एक और 9, 10, 10 और 4, 14, 14 में 2 add करेंगे तो 16, 16 का 6 और 1 क्यारियर, 1 प्लस 6, 7, 7 प्लस 8, 15, प्लस 5, 20, 20 में 6 add करेंगे तो 26 आएगा 26 का 6 इदर 2 क्यारियर, 2 प्लस 2, 4, 4 प्लस 3, 7, प्लस 1, 8 इद में 0 तो 6,220 रुप्या आया तो इसे 2 net loss को होगे राजीब और संजीब को equally divide करेंगे तो 3,110, 3,110, total 6,220 इदर credit दूसरा effect देने का debit 2 realization account, 3,110, 3,110, समझ में आये क्या, अब ये account close करेंगे, कौन सा side ज्यादा लग रहा है सर, इदर का ही total ज्यादा है, यहां पे 28,000, यहां पे 24,000, बराबर, same total यहां पे लिखेंगे, 24,000, 28,000, clear it, minus करेंगे, 0 में 0, 1, 1 में 9 add करेंगे तो 10, 0 and 1 carry up, 2 में 8 add करेंगे 10, 0 and 1 carry up, 8 और 1, 9 और 9, 3, 12, 12, 12 में 6 add करेंगे तो 18 आये, 18 का 8 और 1 पर 1 और 2, 2 में 0 add करेंगे, बस समझ में, दूसरे पे जाते हैं, 0, 0, 1 में 9 add करेंगे 10, 0 and 1 carry up, 4, 5, 6, 6 में 4 add करेंगे तो 10 and 1 carry up, 5, 6, 9, 9 में 5 add करेंगे तो 14, 14 का 4, 1 और 1 में 1, यह चले जाएगा cash और bank में, इदर debit, दूसरा इफिक देने का है credit, by partners capital account आ जाएगा, partners capital underline करके राजीव और संजीव, राजीव ने कितना है, 15,490, is close 6,890, total 0, 18 and 1, 12, 13, 6, 6, 12 और 1 और 2, clear, अब यह account को close करते, देखते, कितना है, 0, 8, 9, 12, 1 and 4, 42,980, यह बाजीव का भी total करते है, 0, 8, 9, 2, 4, 42,980, समझ में आए, dissolution कैसे करते, I hope सब को समझ में आया, thank you.